कालीन भैया कहाँ हैं?
अंदर कालीन की डील चल रही है, थोड़ी देर में बुलाते हैं।
बता दीजिए गुड्डू पंडित आए
कालीन भैया,
कौन है?
गुड्डू पंडित आए हैं।
गुड्डू पंडित। आता हूँ। हाँ।
नमस्कार कालीन भैया।
नमस्कार नमस्कार, बताइए क्या बात है भाई?
हमको 500 कालीन चाहिए।
मिल जाएगी।
हर कलर की चाहिए।
मिल जाएगी।
हर डिज़ाइन की चाहिए।
मिल जाएगी।
बड़े बड़े तागे वाली चाहिए।
मिल जाएगी, कै बार कहें?
मुड़ी वाली चाहिए।
तो हमारे हर क्वालिटी के हर तरीके की मिलती है, मैंने कह दिया ना मिल जाएगी।
फिर दिखाना शुरू करवाइए।
कहाँ है वे मुन्ना?
ए लाला से बात करके आए हैं।
तो
बर्फ़ी में हमको हिस्सा चाहिए।
हम तुमका हिस्सा नहीं बंटवारा करवा दे, तुम पहले कालीन दिखाओ।
हमको बर्फ़ी में हिस्सा चाहिए, हम सब कालीन दिखलाएँगे।
अरे ले ले जाओ, जितनी हटे जाओ बगल से वहां मिलवाई।
पच्चीस टका बोला है लाला।
अरे कै टका बोला, ये सब बात अभी ना कर, पहले जा मेरे भाई।
कालीन के क्या दिखाना है?
भाई आवाज सामने दिख नहीं रहा है।
दुश्मन का कालीन दिखाओगे गुड्डू पंडित है ये।
अबे धंधे में सब चलत है, दिखाते है।
चला तो बम भी हम तुमका बम मार दे भाई। मिर्जापुर के अंदर सिर्फ़ उस गद्दी पे मुन्ना भैया होगा बस। हम अमर हैं, अमूल हैं, पराग हैं।
अरे तुम कोई भी हो, कोई से भी दूध हो, हमसे कोई मतलब नहीं ना। अबे तुमका लेना का है यार?
हमका बर्फ़ी में हिस्सा लेना है, लाला से बात करके आए हैं।
मैं यार ये बे अजीब आदमी है साला, एक तो की आवाज खराब है और मुन्ना भैया बन के बैठा है।
देखिए कालीन भैया, हम ज़्यादा बात करते नहीं हैं।
जी बताइए।
ये बर्फ़ी के चक्कर में अगर हमारी बालूशाही खा गया तो पेट में बच्चे ही इनके आएगा, इनको चुप करा दीजिए।
ए तेरी बहन का
अरे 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 अरे, अरे तुम लोग पागल, तुम लोग बात बात में कट्टा निकाल लेते, ये बड़ी खराब।
मार देंगे गोली, चिथड़ा हो जाएगा दिमाग अभी समझ में। हमारा हाथ छोड़ो, बता दे रहे कालीन पापा।
तुम अंदर रखो, अंदर रखो। देखिए ऐसा है कि क्या बताएं पूरा
देखिए, इसी की पिस्तौल से हमने इसके मुंह में दतून किया था, पूरी आंख वहां काली पड़ गई थी। इसको समझा लीजिए, यही मिर्जापुर में हम भी पैदा हुए, इसी मिर्जापुर के अंदर इसकी कब्र खोद देंगे कालीन भैया।
हम का करी, हमका बता दो बस तुम लोग। या तुम आए हमरे से कालीन लेने, उनका बर्फी में हिस्सा चाहिए, उनका लड्डू में हिस्सा चाहिए। अबे चुपचाप बैठो सुकून से, ते काम दिखा बे, कालीन दिखा।
तुम्हारे लड़के की वजह से सब सारा विवाद तुम्हारे लड़के की वजह से, मुन्ना की वजह से चल रहा है सारा विवाद।
ये साला है ही है मनुष्य।
नहीं, हमारे तुम्हारे बीच कोई लड़ाई झगड़ा नहीं था। घर में घुसा, बाप से बदतमीजी, बहन से बदतमीजी किया, मारा, अब फिर करेगा, फिर मारेंगे कालीन भैया।
अरे यार तुम लोग हमारे ही नहीं समझ में आ रही है कि कालीन देखे आए हो कि या गुंडैती पेले आए हो, मार पीट की बात चल रही है या अखाड़ा है। अबे का कई बार मिर्जापुर देखे हो तुम लोग, क्या कर रहे हो?
ये कालीन ले ले, ओके बाद मर्डर यहीं होएगा।
क्या बिरयानी खिला दिया, क्या कालीन भैया डकारा कर ले रहा है?
ये कुत्ता खाए है साला, देख लो इसकी आवाज वाज कितनी खराब सी, हट बेहट उधर कालीन दिखा
कालीन हम नहीं दिखाएंगे, हमारे क्या जो है वो दिखाएंगे।
ले।
हमारे क्या जो होता आ रहा है वही होगा। हम अमर हैं, हमका बर्फी में हिस्सा चाहिए पापा।
अरे हम तुम अमर रहना, हम तुमका अभी यहीं पे जो है, हमें यार इनका बर्फी में कौन सी बर्फी में हिस्सा दे तुमका हम?
तुम जानो, तुम पैदा किए हो। हाँ, तुम्हारी बीबी को इतना बिछने का शौक था, अपनी बीबी का नाम कालीन रख देते। इससे अच्छा, इससे खराब बच्चा तो ना निकलता, इससे अच्छा बच्चा निकलता।
तुमको समझ लो पंद्रह की कारतूस खींच के मार देंगे, मर जाओगे साले। तुम एक बात समझ लो,
हम कालीन नहीं दिखाएंगे तो नहीं दिखाएंगे, हमको बर्फी में हिस्सा चाहिए। अब mirzapur ki gaddi पे मुन्ना भैया बैठेगा, आपको हमारी बात मानना पड़ेगा।
अभी हम तुमका इतना मरबा इतना मरबा कि तुम्हारी तबीयत खुश हो जाएगा। अब मैं तुम मौका छोड़ो, हम कालीन दिखा रहे हैं, बताओ तुमका का लेना है।
अबे कालीन दिखाओ, तुम्हारा लौंडा खुद घुसा पेला आ रहा है। और ग-, mirzapur ki gaddi पे अगर कोई बैठेगा, प्रोटोकॉल अपने जूते के नीचे रख के, तो सिर्फ और सिर्फ डू पंडित।
देखो उड्डू गुड्डू कुछ ना बैठी बाठी का, एक बात समझ में आई? और इनका जो बर्फी में हिस्सा चाहिए और तुमका गद्दी चाहिए ना, ये कालीन भैया जो है ना इस सीट छोड़े वाला है ना, ये गद्दी पे हम ही बैठ और तुम दोनों अभी खाबो मार निकालो असलाहा कट्टा।
ये जो तुम्हारा दूसरा बच्चा हुआ है,
अरे अभी हम तुमका इतनी मार मरबे कि तुम्हारी तबीयत खुश कर दे भाई।
हमका बर्फी में हिस्सा चाहिए।
अबे यार मारो यार, एक कोई मारे वाला ले ले, सब कहाँ चले गए हैं?
अरे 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 बाल छोड़ो, बाल छोड़ो।
पकड़ साले का, पकड़, मार साले का, मार साले का।
कैसे बोल रहे हो कालीन भैया से?
हाँ
हाँ
अबे मकबूल,
तमीज नहीं।
हाँ,
मकबूल तेरी माँ का नहीं तो बाल छोड़ दे, कह रहे मकबूल।
हम लॉयल हैं हमेशा कालीन भैया के।
तुम लाल हो चाहे पीले, तेरी बहन का बाल छोड़, बताए मकबूल कह रहे हम। कालीन पापा हमका बर्फी चाहिए बस।
अरे तुम नहीं जानते हो हमका अभी, हम तेरी बर्फी की माँ का नहीं तो ले बर्फी, ले
अरे बाप रे बाप, हमका गोली तो मार दियो मगर हम अमर हैं।
पाए गवा बर्फी। तो ते तो का अमर कर दिया तेजा।
तो हमको तो कालीन दिखलाओ।
अरे अब तुम भी खाओ साले, नहीं तो ले ले।
आप लोग लाइक सब्सक्राइब करिए, हम लोग फिर आते हैं पार्ट टू लेके।